ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम J अक्षर से शुरू होता है उन लोगों के जीवन में साल 2022 एवं 2023 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो आपके आने वाले दो वर्षों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले दो वर्षों का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला दो वर्ष बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, यदि आप अपनी जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में अगर आप कोई भी बातें मेरे से पता करना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे कॉल या मैसेज करते हैं तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। मित्रों, इस वीडियो में आगे मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम J अक्षर से शुरू होता है उन लोगों के जीवन में साल 2022 एवं 2023 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके शिक्षा के बारे में, आपके पढ़ाई लिखाई के बारे में। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में आपके शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आने वाले समय में यदि आप अपने शिक्षा के क्षेत्र में अपने समय के दुरुपयोग से बचते हैं, अपने कीमती समय को यदि आप बर्बाद नहीं करते हैं तो आपके पढ़ाई लिखाई में आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा।
आने वाले समय में यदि आप अपने शिक्षा के क्षेत्र में मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, तो आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में J नाम वाले लोगों के ज्ञान में बहुत ज़्यादा वृद्धि होगा। आने वाले दो वर्षों में इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा बुद्धिमान एवं विद्वान बनेंगे। मित्रों, आप में से जो भी जातक मैनेजमेंट या बिजनेस की पढ़ाई कर रहे हैं तो आने वाले दो वर्षों में इन क्षेत्रों में भी आपको जो परिणाम मिलेगा, आपको जो रिजल्ट मिलेगा, वो परिणाम, वो रिजल्ट आपके पक्ष में होगा। आने वाले समय में गुप्त विद्या में या धार्मिक पुस्तक में आपकी रुचि बहुत ज़्यादा होगी। मित्रों, आप में से जो भी जातक कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आने वाले दो वर्षों में कंपटीशन की तैयारी कर रहे छात्रों को भी सफलता अवश्य मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक बैंकिंग की पढ़ाई कर रहे हैं तो साल 2022 एवं 2023 में आपके शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आने वाले समय में आपको अपने लक्ष्य के ऊपर में अपना ध्यान केंद्रित करना होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं तो अपनी एकाग्रता को आपको बढ़ानी होगी। एकाग्रता बढ़ाने के लिए आपको ध्यान एवं योग का सहारा लेना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, ध्यान एवं योग का सहारा यदि आप लेते हैं तो आने वाले दो वर्षों में आपके शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, साल 2022 एवं 2023 में यदि आपके सेहत की बात करें, आपके स्वास्थ्य की बात करें तो साल 2022 एवं 2023 में आपका सेहत सामान्य होगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में अपने सेहत के मामलों में आपको बहुत ज़्यादा सावधानी बरतना होगा। आने वाले समय में आपको अपने रहन सहन, अपने खान पान के प्रति बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा।
मित्रों, आने वाले समय में काम के अलावा आपको आराम के ऊपर भी बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने बॉडी को, अपने शरीर को अगर आप आराम नहीं देते हैं तो आपको कमजोरी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। मित्रों, आने वाले समय में सेहत को लेकर आपको साफ सफाई का ध्यान बहुत ज़्यादा देना होगा। इसके अलावा आने वाले समय में आपको वाहन चलाते समय बहुत ज़्यादा सावधानी बरतना होगा। इसके अलावा आने वाले दो वर्षों में आप मोटापे के शिकार हो सकते हैं। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में आपको पेट संबंधी परेशानी का सामना भी बहुत ज़्यादा करना होगा। साल 2022 एवं 2023 में आप में से जो भी जातक डायबिटीज या हृदय संबंधी रोग से परेशान हैं तो आने वाले दो वर्षों में अपने सेहत के मामलों में आपको बहुत ज़्यादा सावधानी बरतना होगा, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने सेहत के मामलों में कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानी का सामना अवश्य करना होगा। मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले दो वर्षों में आपका प्रेम संबंध कैसा होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपका प्रेम संबंध सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, जिस व्यक्ति को आप दिलो जान से चाहते हैं तो आने वाले समय में वह व्यक्ति भी आपको दिल एवं जान से चाहेगा, जिसके कारण आने वाले समय में आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक एवं बेहतर होगा। आने वाले समय में आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका के लिए कोई महंगा गिफ्ट खरीद सकते हैं, जिसके बाद आपका प्रेम संबंध और ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा शानदार होगा। तो मित्रों, यही था J नाम वाले लोगों के साल 2022 एवं 2023 का राशिफल। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा।
मित्रों, साल 2022 एवं 2023 में आपको शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, शनिवार के दिन यदि आप पीपल के पेड़ में जल चढ़ाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें ताकि बाकी लोग भी इस वीडियो को देखें एवं अपने आने वाले समय को बेहतर एवं शानदार बना सकें। धन्यवाद। जय सिया राम। राधे राधे।